Hey guys, welcome to the session. आज हम बात करेंगे आज के जो current affairs हैं उनके कुछ टॉपिक्स की, <clears throat> जिसमें पहला टॉपिक है आज का अफजल खान का मकबरा। अब ये चर्चा में आया है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने जवाब मांगा है महाराष्ट्र सरकार से। महाराष्ट्र सरकार ने इस मकबरे के आसपास की जो अनधिकृत संरचना है उस पर तोड़फोड़ की है, यानी उसको गिरा दिया है। तो सुप्रीम कोर्ट ने इस पर जवाब मांगा है महाराष्ट्र सरकार से कि क्या आपने जो ये ढांचा गिराया है उसमें उचित तरीके की या उचित प्रक्रिया का पालन किया गया है या नहीं, उसकी रिपोर्ट सौंपी है हमें। <clears throat> सुप्रीम कोर्ट ने कहा है महाराष्ट्र सरकार से कि आपने जो ये ढांचा गिराया है, तोड़फोड़ की है, उसमें एक उचित प्रक्रिया का पालन किया है या नहीं, इसकी रिपोर्ट सौंपनी है। महाराष्ट्र सरकार ने भी कहा था कि जो विध्वंस है या इसको गिराने का अभियान है वो समाप्त हो चुका है, हमने इसको गिरा दिया है और ये सरकारी और वन भूमि पर बने अवैध ढांचों को ध्वस्त किया गया है। सरकारी ज़मीन पर बना हुआ था इसलिए इसको ध्वस्त कर दिया हमने। ये विवाद उपजा कहाँ से? जो हिंदू समूह है उन्होंने क्या आरोप लगाया था कि हजरत मोहम्मद अफजल खान जो मेमोरियल ट्रस्ट है या सोसाइटी है उसने अनधिकृत निर्माण किया था और मकबरे को आगे बढ़ा लिया था, विस्तार किया था। जो मकबरा जितने एरिया में था उसको इन्होंने अनधिकृत तरीके से आगे बढ़ा दिया था। इस मामले में 2004 में एक व्यक्ति द्वारा विध्वंस की मांग करते हुए जनहित याचिका डाली गई थी, यानी पीआईएल दायर की गई थी 2004 में। इन्होंने ये भी दावा किया था जो कमांडर मारा गया था इनका, उसके सम्मान में विभिन्न गतिविधियों की मेजबानी करके शिवाजी की भूमि में स्वराज के दुश्मन का महिमा मंडन कर रही है ये सोसाइटी। ये जो अफजल खान का जो कमांडर था ये, उस टाइम पे इसकी जो एरिया है जहाँ पर इसका मान लो मकबरा बना हुआ था, तो वो स्वराज के दुश्मन उन्होंने उसको बताया और उसका महिमा मंडन करती है सोसाइटी, ये आरोप लगाया। अफजल खान कौन था? बीजापुर के आदिल शाही सल्तनत में एक सेनापति था। जो बीजापुर की सल्तनत की हिस्ट्री में आप पढ़ेंगे होंगे, आदिल शाही सल्तनत, उसका एक सेनापति था। इसकी लड़ाई हुई थी जब छत्रपति शिवाजी का उदय हुआ था, तो उसमें इनका बढ़ता हुआ नियंत्रण के साथ अफजल खान को दक्कन क्षेत्र में इनके क्षेत्राधिकार को सीमित करने वाली व्यक्ति के रूप में देखा गया था। यानी कि जो छत्रपति शिवाजी हैं, जब इनका उदय हुआ था और इनका नियंत्रण बढ़ रहा था दक्कन में, तो अफजल खान जो है इनके नियंत्रण को रोकने वाले के रूप में इसको देखा गया है। जो अफजल खान है इसने अपने दस हज़ार घुड़सवारों को लेकर बीजापुर से वाई तक मार्च किया था और रास्ते में शिवाजी के नियंत्रण वाले क्षेत्र में लूटपाट इसने की थी। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से इसको देखा जाता है।
अब जब यहाँ पर लूटपाट की तो शिवाजी ने अपने किले में एक परिषद बुलाई थी प्रतापगढ़ के किले में, और उनके जो सलाहकार वगैरह थे उन्होंने शांति स्थापित करने का आग्रह किया था। हालांकि शिवाजी जो है पीछे हटना नहीं चाहते थे, उन्होंने अफजल खान के साथ एक बैठक करके संधि कर ली थी और उस टाइम पे षड्यंत्र पूर्वक अफजल खान ने शिवाजी पर हमला कर दिया और उसकी जवाबी कार्रवाई में शिवाजी जीत गए थे बाद में। इसके बाद मराठों के हाथों आदिल शाही सेना पर का जो है पराभव हुआ था। मराठा सूत्रों के अनुसार खान के जो अवशेष हैं, जब उसकी डेथ हो गई थी, उसके जो अवशेष थे उसको किले में दफनाया गया था और शिवाजी के आदेश पर ही इस मकबरे का निर्माण भी हुआ था। तो मकबरा बना तो था शिवाजी के आदेश पर ही और वहाँ पर उसके अवशेष दफनाए गए थे। उसके बाद जो अनुग्रह कार्य में शिवाजी ने अफजल खान के अवशेषों पर एक मकबरा बनवाया था और उसके सम्मान में एक टावर का निर्माण भी कराया। तो अफजल खान का मकबरा शिवाजी का आदेश भी बना था, वहाँ पर टावर का भी निर्माण कराया गया था और आज भी प्रतापगढ़ में अफजुल बुरूज के नाम से वो टावर है। अफजुल बुरूज प्रतापगढ़ में टा, टावर बना हुआ है जो शिवाजी के आदेश पर बना था, अफजल खान का ये इसके याद में बनाया गया था। अफजल की जो तलवार है उसको शिवाजी और उसके वंशजों के शस्त्रागार में एक मूल्यवान ट्रॉफी के रूप में संरक्षित किया गया है। इनकी जो शस्त्रागार है वहाँ पर तलवार रखी है अफजल खान की। नेक्स्ट है विश्व मधुमेह दिवस, चौदह नवंबर को मनाया जाता है हर साल। चौदह नवंबर विश्व मधुमेह यानी कि जो डायबिटीज होती है, diabetes day, world diabetes day, विश्व मधुमेह दिवस चौदह नवंबर। ये एक गैर संचारी रोग है। इसका कारण क्या होता है? अग्नाशय द्वारा पर्याप्त इंसुलिन का उत्पादन नहीं करना। जो हमारा अग्नाशय है वो पर्याप्त इंसुलिन पैदा नहीं कर पाता है या शरीर द्वारा उत्पादित जो इंसुलिन होता है उसका प्रभावी ढंग से उपयोग नहीं कर पाता है। इस वजह से जो डायबिटीज है यानी मधुमेह होती है या शुगर उसको बोल सकते हैं। इसके दो प्रकार होते हैं, टाइप वन डायबिटीज और टाइप टू डायबिटीज। मधुमेह का या डायबिटीज का मुख्य कारण क्या है? मोटापा और व्यायाम यानी कि बॉडी का जो वर्कआउट है उसमें कमी। भारत में जो मधुमेह है एक चुनौती की तरह बढ़ रहा है और इसकी जो अनुमानित 8.7 परसेंट आबादी है वो 20 से 70 वर्ष की आयु के वर्ग की है, यानी कि जितनी टोटल डायबिटीज है उसका 8.7 परसेंट बीस साल से 70 साल के लोग हैं। मधुमेह और गैर अन्य गैर संचारी रोगों के प्रमुख कारकों में बढ़ता शहरीकरण, शहरीकरण की वजह से ये ज़्यादा बढ़ रहा है। असंतुलित जीवन शैली, आजकल टाइम पे सोना नहीं, टाइम पे खाना नहीं और उल्टे सीधे सारी चीज़ें। अस्वस्थ आहार जो है, जो हेल्दी आहार नहीं है, वो लेते हैं, उसकी वजह से होता है। विश्व में लगभग छः परसेंट आबादी अर्थात 420 मिलियन से अधिक लोग टाइप वन या टाइप टू मधुमेह से पीड़ित हैं। जो टोटल जनसंख्या है पूरी दुनिया की, उसका लगभग छः परसेंट लोग शुगर से पीड़ित हैं, शुगर से। इंसुलिन अग्नाशय द्वारा स्रावित एक पेप्टाइड हार्मोन है जो सेलुलर ग्लूकोज बढ़ाने, कार्बोहाइड्रेट, लिपिड, प्रोटीन मेटाबॉलिज्म को विनियमित करने तथा कोशिका विभाजन और विकास को बढ़ावा देकर सामान्य रक्त शर्करा के स्तर को बनाए रखने में मदद करता है। ये जो इंसुलिन निकलता है अग्नाशय से, ये मेटाबॉलिज्म बढ़ाता है, उसको नियमित रखता है। लिपिड, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट्स, ग्लूकोज बढ़ाने, सेलुलोज, सेलुलर ग्लूकोज को बढ़ाने में ये पेप्टाइड हार्मोन है एक। 2010 में कैंसर, मधुमेह, हृदय रोग और स्ट्रोक की रोकथाम और नियंत्रण के लिए शुरू किया गया राष्ट्रीय कार्यक्रम NPCDCS। इसका उद्देश्य क्या था? स्वास्थ्य देखभाल के विभिन्न स्तरों पर मधुमेह के निदान तथा लागत प्रभावी उपचार में सहायता करना। भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला, ये इकतालीसवां भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला चल रहा है। चौदह नवंबर से स्टार्ट हुआ है नई दिल्ली के प्रगति मैदान में और 27 नवंबर तक चलेगा। चौदह नवंबर से 27 नवंबर दिल्ली का प्रगति मैदान, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला इकतालीसवां। इसका जो उद्घाटन है वो वाणिज्य और उद्योग मंत्री ने किया है। इस वर्ष की थीम याद रखना, इस क्वेश्चन पूछा जा सकता है। Vocal for local, local to global, यानी स्थानीय उत्पाद को समर्थन और वैश्विक स्तर पर विस्तार करना। इसकी थीम याद रखना। भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला चल रहा है, इसकी थीम है vocal for local, local to global. चौदह दिन के इस बड़े आयोजन का महत्व क्या है? आज़ादी के अमृत महोत्सव के साथ और बढ़ जाता है, तो आज़ादी के अमृत महोत्सव का ये एक हिस्सा है। इस मेले में कुल उनतीस राज्य और केंद्र शासित भाग, प्रदेश भाग ले रहे हैं। बिहार, झारखंड और महाराष्ट्र साझेदार राज्य हैं, वहीं उत्तर प्रदेश, केरल जो विशेष आकर्षण वाले राज्य इसमें भाग ले रहे हैं। विभिन्न केंद्रीय मंत्रालय, विभाग, उत्पाद बोर्ड एवं सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम इसमें अपनी उपलब्धियां प्रदर्शित करेंगे। भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले में अफगानिस्तान आ रहा है, Bangladesh, Bahrain, Belarus, Iran, Nepal, Thailand, तुर्की, संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूएई और ब्रिटेन सहित इसमें बारह देश भी हिस्सा ले रहे हैं। तो बिहार, झारखंड, महाराष्ट्र, यूपी, केरल, उसके साथ साथ ये देश भी हिस्सा ले रहे हैं इसमें।
आयुष मंत्रालय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेले में वैश्विक स्वास्थ्य के लिए आयुष विषय के अंतर्गत स्वास्थ्य पहलों और उपलब्धियों का प्रदर्शन करेगा। कौन करेगा? आयुष मंत्रालय। इसके मंडप में स्वस्थ जो आयुष जीवन शैली है उसके बारे में जानकारी दी जाएगी, विचार विमर्श किए जाएंगे, गतिविधियां होंगी। इस दौरान विभिन्न आयु आयुष संस्थान व आयुर्वेद, योग, प्राकृतिक उपचार, यूनानी, सिद्ध, सोवा रिग्पा तथा होम्योपैथी से जुड़े अनुसंधान इकाई भी अपने मंडप लगाएंगे। तो होम्योपैथी भी होगी, यूनानी भी होगी, प्राकृतिक उपचार से आयुर्वेद, योग वगैरह, आयुष मंत्रालय, इनके सबके मंडप लगेंगे वहाँ पर। मेले में आए हुए लोगों को आयुष मंत्रालय के मंडप में निःशुल्क बाह्य रोगी सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। इससे उन्हें आयुष चिकित्सा पद्धति से संबंधित सभी स्वास्थ्य परामर्श दिए जाएंगे। अगला है श्लोक मुखर्जी। अभी गूगल ने गूगल फॉर डूडल 2022 प्रतियोगिता की विजेताओं की घोषणा करी थी। गूगल हर साल डूडल बनवाता है और इसमें विजेताओं की घोषणा करता है, उसमें जो विजेता होते हैं। इसी क्रम में 2022 की प्रतियोगिता हुई और इसमें कोलकाता के श्लोक मुखर्जी को उनके प्रेरक डूडल के लिए India on the centre stage शीर्षक से भारत के लिए विजेता घोषित किया है। India on the centre stage इसका शीर्षक था गूगल फॉर डूडल 2022 प्रतियोगिता का। अपने डूडल को साझा करते हुए श्लोक ने लिखा, अगले 25 वर्षों में मानवता की बेहतरी के लिए भारत के वैज्ञानिक स्वदेशी इको फ्रेंडली रोबोट विकसित करेंगे। ये जो श्लोक हैं उन्होंने लिखा है, भारत पृथ्वी से अंतरिक्ष तक की नियमित रूप से यात्रा करेगा, यानी कि जैसे हम नियमित रूप से बस और ट्रेन वगैरह से यात्रा करते हैं, इस तरह से भारत योग और आयुर्वेद के में अधिक विकास के साथ आने वाले वर्षों में और मजबूत होगा। इस वर्ष की प्रतियोगिता में भारत के लगभग 100 से अधिक शहरों से कक्षा 1 से लेकर 10 तक के बच्चों की 1,15,000 से अधिक प्रविष्टियां प्राप्त हुई थी। इनका विषय था अगले 25 वर्षों में मेरा भारत होगा डैश डैश। ये इस विषय पर, इस सब्जेक्ट पर सबने थीम बनाई थी, अपनी डूडल बनाया था। निर्णायक पैनल के अंतर्गत अभिनेता, फिल्म निर्माता नीना गुप्ता, टिंकल कॉमिक्स की प्रधान संपादक Kuriakose Vesian, YouTuber, YouTube creators slay slay point और कलाकार एवं उद्यमी अलीका भट्ट के साथ साथ गूगल जो डूडल की टीम थी वो भी शामिल थी। तो इसमें काफ़ी अच्छे अच्छे टॉपिक हैं, ध्यान रखेंगे। गूगल फॉर डूडल प्रतियोगिता 2022 के विजेता श्लोक मुखर्जी। इसका जो थीम था India on the centre stage शीर्षक, ये थीम थी इसकी। और इसमें योग आयुर्वेद का इन्होंने जो श्लोक मुखर्जी हैं इन्होंने इसका इम्पोर्टेंस दी है और इसका सब्जेक्ट था अगले 25 बार वर्षों में मेरा भारत कैसा होगा। ठीक है, तो आज के लिए इतने रखेंगे। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। बाकी मिलेंगे आपसे अपने नए सेशन में, तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।